हेलो एवरीवन, तो आज मैं बनाने वाली हूँ झटपट एकदम gajar ka halwa. अगर आपको कभी इंस्टेंट में हलवा खाना हो तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो। इससे जो है आपका आधे घंटे के अंदर अंदर ही जो है हलवा बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप देख सकते हो मैंने गाजरों को अच्छे से साफ़ कर लिया। इसके बाद मैं इनको क्लीन कर लूँगी, यानी कि धो लूँगी। अब क्या करना है हमें, इसको जो है थोड़े बड़े बड़े टुकड़ों में ही इसको हम कट कर लेंगे सारी गाजरों को। इसको कसने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम इसको कद्दूकस करेंगे तो वैसे ही इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, आधा घंटा तो इसी काम में लग जाएगा। तो लेकिन मैं आपको बता रही हूँ आज Instant Gajar ka halwa, तो वो कैसे बनेगा वो देख लेते हैं। मैंने सबसे पहले जो है इन गाजरों को काट लिया है। वैसे तो ये सारी गाजरें एकदम मीठी हैं, तो मैंने इनको कट कर लिया है। अब लिया मैंने एक कुकर और कुकर के अंदर जो है इन सब गाजरों को ट्रांसफ़र कर दूँगी। अब इसको हमें इसी तरीके से पकाना है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, आप चाहो तो यहीं पर ना इसमें बिल्कुल मैंने कितना दो चार चम्मच लिया है, टेब दो चार टेबल स्पून पानी लिया है। आप इसकी जगह मिल्क ऐड कर सकते हो। इसको बॉयल होने देंगे। बस एक सीटी जब आ जाती है तो ढक्कन को जो है बंद ही रहने दे दो चार मिनट, और उसके बाद इसको खोल लोगे तो आपकी जो गाजरें हैं एकदम अच्छे से जो है पक चुकी होंगी। फिर आपको क्या करना है, एक मैशर की हेल्प से इसको मैश कर लेना है। तो कुकर में अच्छे से हो नहीं रहा था तो मैंने जो एक बोल में निकाल लिया है इसको। अब इसमें अच्छे से हो जाएगा, ये खुला बर्तन है तो मैंने इसमें इसको अच्छे से मैश कर लिया गाजरों को। अब मैंने लिया एक भगोना, उसमें डाला मैंने ऑयल, या आप यहाँ पर घी डाल सकते हो। मैं देसी घी नहीं खाती इसलिए मैं उसका यूज़ करती भी नहीं हूँ। फिर मैंने उसके अंदर जो है सारे गाजरों को जो है ट्रांसफ़र कर दिया। अब इसको हम चार से पाँच मिनट इसी तरीके से ऑयल के साथ इसको जो है हम पकने देंगे, ठीक है। चार से पाँच मिनट के बाद जब इसका पानी थोड़ा सूख जाता है गाजरों का, फिर आपको इसके अंदर डाल देना है मीठा, यानी कि शुगर। जितना आप खाते हो, ज़्यादा खाते हो तो ज़्यादा, वरना थोड़ा हल्का डाल लेना, ठीक है। मैं तो काफ़ी मीठा खाती हूँ तो मैंने जो है अच्छा खासा मीठा इसके अंदर, चीनी इसके अंदर डाली है। अब इसको मेल्ट होने देंगे। एक से दो मिनट के अंदर ही सारी चीनी जो है मेल्ट हो जाएगी गाजरों के साथ इस तरीके से। फिर इसको पकने देंगे ऐसे ही पाँच मिनट तक केवल गाजरों के साथ पकाएंगे इसको। एंड then हम इसके अंदर ऐड करेंगे मिल्क। तो अब मैं यहाँ पर जो है ये आधा किलो गाजर थी और आधा किलो ही मैंने यहाँ पर जो है इसके अंदर दूध डालना है। तो ठीक है, मैं इसके अंदर थोड़ा डाल दिया है। अब मैं इसको चलाऊँगी। इसके बाद वापस से जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना, तब मैं इसके अंदर दोबारा मिल्क ऐड करूँगी। यानी कि कुल मैंने यहाँ पर जो है आधा किलो दूध का इस्तेमाल किया, आधा लीटर दूध का, ठीक है। अब इसके अंदर बॉयल आने दिया। अब इसको हम बस पकने के लिए छोड़ देंगे। खुला पका सकते हो, बिल्कुल हल्की सी आंच कर लें। एंड that's it, हलवा तैयार है हमारा, झटपट बनकर तैयार हो जाता है। इसको ज़रूर ट्राई करना है ना। आप रात को भी बना सकते हो, मैंने रात को ही बनाया था, वही रेसिपी मैंने आप लोग के साथ शेयर की है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करना, एकदम मस्त बनेगा, मतलब बहुत टेस्टी बनेगा, कोई कमी नहीं रहेगी, एकदम परफेक्ट हलवा बनकर तैयार होगा इस तरीके से और जल्दी बन जाएगा। तो ज़रूर ट्राई करना। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you.